Hello everyone, welcome to study by Sandeep Rohila. तो फ्रेंड्स देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर की तरफ से नोटिस रिलीज किया गया है। तो इस नोटिस के अंदर क्या मेंशन किया गया है, जिस भी कैंडिडेट ने अब आगे आने वाले जितने भी एग्ज़ाम हैं उसके लिए फॉर्म फिलअप किया है, तो उन सभी कैंडिडेट के लिए आज का ये नोटिस बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगा। तो इसमें बात करते हैं आपकी कि नोटिस के अंदर ऐसा क्या बोला गया है। तो आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखिएगा, उसके बाद एंड में आपको बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है वो पता लगेगी जितने भी कैंडिडेट ने इसके लिए फॉर्म फिल किया है। ठीक है, तो उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ में बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो अब इसमें ये बोला गया है कि बोर्ड के संज्ञान में आया है अभ्यर्थियों जो कैंडिडेट हैं उन्होंने विज्ञापन में उल्लेखित शैक्षणिक योग्यता अर्थात क्वालिफिकेशन धारित नहीं होने के उपरांत अथवा अन्य किसी गलत सूचना अंकित पर ऑनलाइन आवेदन भर दिया है। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि उस कैंडिडेट के पास वैकेंसी के रिगार्डिंग क्वालिफिकेशन नहीं थी या कोई उसके पास ऐसा डॉक्यूमेंट नहीं था जो कि कंपलसरी था, मैंडेटरी था। तो अब उन कैंडिडेट के लिए एक लास्ट चांस दिया गया है। ठीक है, अगर वो ऐसे अभ्यर्थियों के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जा सकती है, अगर उन्होंने जो ये इस नोटिस के अंदर बताया गया है वो काम नहीं किया है तो उसके बाद उनके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। तो बोर्ड द्वारा भर्तियों हेतु जारी विज्ञापन में ऑनलाइन आवेदन मांगे गए थे। ठीक है, जिसके रिगार्डिंग अब अगर किसी कैंडिडेट ने कोई गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ पे फिल कर दी है या उसके पास क्वालिफिकेशन नहीं थी तो वो अपने ऑनलाइन फॉर्म को विड्रॉ कर सकता है। ठीक है, तो ऐसा कोई प्रावधान पहले कभी भी नहीं दिया जाता था, लेकिन राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने विड्रॉ करने का प्रावधान किया है। ठीक है, तो ऐसे आवेदकों को अपना ऑनलाइन आवेदन पत्र प्रत्याहृत इनके विड्रॉ करने का प्रावधान किया था। तो इसमें ये पोस्ट क्या क्या थी, पशु परिचर के एनिमल अटेंडेंट की सुपरवाइजर के लिए थी, छात्रावास अधीक्षक ग्रेड सेकंड की है। ठीक है, तो टोटल ये दस प्रकार की वैकेंसी हैं। तो इनमें अब आगे क्या चांस दिया जाएगा या नहीं, तो देखिए भक्त उक्त भर्तियों में उल्लेखित शैक्षणिक योग्यता अर्थात जितने भी यहाँ क्वालिफिकेशन मांगी गई थी नहीं होने के उपरांत भी अगर अभ्यर्थी द्वारा ऑनलाइन आवेदन भर दिया है, ठीक है, क्वालिफिकेशन नहीं थी लेकिन फिर भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर दिया है, तो वो छब्बीस चार दो हज़ार चौबीस इनके आज की डेट से दो मई तक रात्रि बारह बजे तक सेवन डेज का टाइम दिया गया है अपनी एस एस ओ I D के द्वारा लॉगिन करके आप इसमें अपना जो फॉर्म है उसको विड्रॉ बटन पर क्लिक करके विड्रॉ कर सकते हैं। तो ये टाइम आप याद रखना, यहाँ से दिया गया है 26 यानी कि आज से 2 मई तक का टाइम कैंडिडेट के पास है। वो अपना फॉर्म अगर विड्रॉ करना चाहता है तो विड्रॉ कर सकता है। एक बार आवेदन विड्रॉ कर लेने पर पुनः आवेदन स्वीकार नहीं किया जाएगा। तो आप प्लीज़, आपसे रिक्वेस्ट है कि एक एक चीज़ को अच्छी तरह से देख के उसके बाद ही अगर आपको लगता है कि विड्रॉ करना है तो आप विड्रॉ कर सकते हैं। लेकिन जिस कैंडिडेट ने गलत इन्फॉर्मेशन यहाँ फिलअप की हुई है, क्वालिफिकेशन उसके पास नहीं है, तो वो अगर विड्रॉ नहीं करते हैं तो कानूनी कार्रवाई उनके साथ की जा सकती है। ठीक है, तो ऐसा ना करें कि भाई आपके पास क्वालिफिकेशन नहीं है फिर भी आप एग्ज़ाम देने जाएं। तो ये इन्होंने क्लियर मेंशन किया हुआ है, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि ऑनलाइन जो भी उन्होंने फॉर्म फिल किया है अगर गलती है तो वो कानूनी कार्रवाई उनके खिलाफ की जा सकती है। ठीक है, तो कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है, तो इनको ध्यान में रखते हुए आप अपना फॉर्म विड्रॉ कर सकते हैं। तो एक बहुत बड़ी अपडेट थी आप सभी के लिए जो कि शेयर करनी थी। तो वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.